बात हमीरपुर की कर लेते हैं। हमीरपुर में बेखौफ खनन माफियाओं का आतंक जारी है। माफिया बेधड़क प्रतिबंधित मशीनों के साथ अवैध खनन करे जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट और एनजीटी के नियमों को दरकिनार कर अवैध खनन चल रहा है। कुल मिलाकर स्थिति यह है कि स्थानीय जिला प्रशासन गैर जिम्मेदार बनकर बैठा है। बीते महीने ही हमीरपुर के सदर विधायक डॉक्टर मनोज प्रजापति ने इसकी शिकायत मुख्यमंत्री से की थी, पर विधायक की शिकायत के बावजूद भी हालात जस के तस बने हैं। बेतवा नदी में इन माफियाओं ने दर्जनों प्रतिबंधित मशीनें लगा दी हैं। पूरे मामले में दबंग खनन माफिया बॉबी भदौरिया पर खंड के संचालन का आरोप है। तो इधर ये हमीरपुर की तस्वीरें आप देख रहे हैं, प्रतिबंधित मशीनों के साथ अवैध खनन अपने पूरे जोर पर है। एक तरीके से जिला प्रशासन भी जो है वो इस अवैध खनन पर आंखें मूंद कर बैठा हुआ है। इस पूरे मामले में कई बार शिकायत भी की जा चुकी है, पर कहीं से भी इन माफियाओं पर कोई असर नहीं पड़ रहा है। तो आप जैसे कि तस्वीरों में देख सकते हैं, ये वही माफिया है जिस जो इस पूरे सिंडिकेट का सेंटर बताया जा रहा है। तो हमीरपुर की तस्वीरें आप देख रहे हैं, आप बीच नदी में अवैध मशीनें लगाकर खनन जो है वो पूरे जोर पर चल रहा है। पूरी तरीके से नदी का जो धारा प्रवाह है उसे प्रभावित किया जा रहा है। बालू का खनन अपने पूरे जोर पर है। कुल मिलाकर स्थिति यह है कि जिला प्रशासन जो है इस पूरे मामले में आंखें मूंद कर बैठा हुआ है। बताया जा रहा है कि कई बार जिला प्रशासन से लेकर तमाम वरीय अधिकारियों को भी इस पूरे मामले में शिकायत की गई है, पर स्थिति यह है कि शिकायत की बाद भी शिकायत के बाद भी कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। या यूं कह सकते हैं कि खनन माफियाओं के हौसले इतने बुलंद हैं कि उन्हें किसी का भी डर नहीं है।